और अब हम देखते हैं कि सईद भाई हमें बेसिक ऑफ स्पिन की ग्रिप्स दिखा रहे हैं। जी सईद साहब बताएं प्लीज़।
देखें, बेसिक जो ऑफ स्पिन ग्रिप है जो बुक में है, जो हर बंदा मोस्टली जो नाइन्टी परसेंट बंदों की वो यही ग्रिप है। नॉर्मल टू फिंगर्स ये ग्रिप है, ये देखें ऐसे इसको ये पकड़ते हैं।
ठीक है,
और मेरी और सैकी भाई की जो ग्रिप थी वो थोड़ी डिफरेंट थी। जब हम ऑफ ब्रेक करते थे तो हम इसको थोड़ा आगे करके ये तीसरी जो उंगल थी ना, ये फिंगर जो फोर्थ फिंगर, इसको हम नीचे टच करते थे।
सही है,
उसमें ये है कि एक तो बॉल फोर्स के साथ हमारे हाथ में आता था, दूसरा घूमता बड़ा तेज़ था, प्लस इससे दूसरा करने में हमें बड़ा फ़ायदा है। आज तक दुनिया को ये नहीं पता चला कि दूसरा एक्चुअली बॉल होता कैसे है। उससे ये होता था कि हम ये मिडल वाली फिंगर को थोड़ा क्लोज करते थे, इसमें इतना फ़र्क नहीं नज़र आ रहा, और इससे दो फिंगर से ऐसे बॉल पकड़ लेते हैं। जैसे आप, मैंने इसको होल्ड किया, ये सिर्फ सपोर्टिंग है, ये और ये, और इसको रिलीज़ करते थे टॉप ऑफ the fingers. और क्योंकि मेरे ये हड्डी टूटी हुई है तो मेरी क्लैप्स कर जाती थी ऐसे, तो लोगों को लगता था कि मैं ऐसे बॉल फेंकता हूँ, एक्चुअल में मैं ऐसे नहीं फेंकता था। तो इसको ऐसे फिंगर के ऊपर से हम बॉल को फेंकते थे। इसमें एक जो टिपिकल ऑफ स्पिन है ना, यहाँ इस ग्रिप से सीम के साथ बॉल होता है। जब सीम के साथ बॉल होता है तो बॉल होता है ड्रिफ्ट, जो नॉर्मल ऑफ स्पिनर करता है। जहाँ हवा में, जहाँ दूसरे मुल्कों में हम जब ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड में खेलते हैं वहाँ ड्रिफ्ट होता है, एशिया में ड्रिफ्ट नहीं होता। तो उसको चेंज करने के लिए हम तीन फिंगर से पकड़ते थे, मैं और सैकी भाई। तो उससे स्क्रैम्बल सीम से हम बॉल करते थे, दूसरा और ऑफ स्पिन, जिससे बैट्समैन को डिसीव करने के लिए कि उनको पता नहीं चलता था कि ये बॉल कौन सा हो रहा है, जिसका हमें ये एडवांटेज होता था। बट मोस्टली जो टिपिकल ऑफ स्पिन ग्रिप है वो यही है, वो हर बंदा जो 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 पकड़ता है वो ऐसे ही है।
दो फिंगर्स वाले
और इसको आप इसको करने के दो तीन तरीके हैं। अब ये ऑफ स्पिन है, आप इसको जैसे इधर रख के मारेंगे ना तो ये सीम के साथ अंदर को जाएगा, ड्रिफ्ट होगा, बाहर को थोड़ा पड़ेगा तो फिर अंदर जाएगा। तो ये एक वेरिएशन। आप इसी को थोड़ा सा सीधा कर लेंगे तो अब ये बॉल जो ना बाउंस होगा,
टॉप स्पिन टाइप हो जाएगा क्योंकि सीम हिट होगी।
हाँ टॉप स्पिन सीम हिट होगी। अब जैसे इसको ऐसे रखेंगे सीम को अंदर की तरफ तो ये कम सीम लगेगी, ड्रिफ्ट होगा। इसको थोड़ा सीधा करेंगे तो ये बाउंस भी मिलेगा आपको। और इसी को आपको थोड़ी सी रिस्ट को, आपने कोई चीज़ चेंज नहीं की, सिर्फ रिस्ट को एंगल किया है, तो ये बॉल सीधा चला जाएगा। और मोस्टली जो तेज़ मारते हैं या इसको कहते हैं सीधा बॉल, उसको ऑफ स्पिनर वाले ऐसे फेंकते हैं जैसे लेफ्ट आर्म स्पिनर मारता है तो वो सीधा जाके ना वो तेज़ बॉल, उसका आम बॉल जिसको कहते हैं। और मैं करता था कि हम यहाँ से इसको ऐसे कर लेते थे सैकी भाई, और इसका पड़ के हमारा बॉल दूसरा की तरफ आता था।